वामपंथियों में romila thapar जी भी एंशिएंट इंडिया की एक्सपर्ट हैं, पर उनको संस्कृत का एक शब्द नहीं मालूम।
बिल्कुल
और irfan habib जी खुद डंके की चोट पे कहते हैं अपने इंटरव्यू में कि मुझे न तो फारसी पता है ना अरबिक पता है।
कहते हैं।
इस्लामिक थियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से Babur was not a true Muslim. जब उसकी जर्नी काबुल तक है, जहाँ तक मुस्लिम पॉपुलेशन, तब तक वो जिहाद की बात नहीं करता। लेकिन आखिर ऐसा क्या हो जाता है कि जैसे वो भारत में उसकी एंट्री हो रही है, वो जिहाद की बात करना शुरू कर देता है। जो इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स हैं वो साफ दिखाते हैं कि जो मुगल काल में भारत की जीडीपी तो कांस्टेंट थी टू सम एक्सटेंट, लेकिन जीडीपी पर कैपिटा पहली बार भारत में मुगल काल में नेगेटिव में गई, that is minus one. This is the only period.
जो वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है वो उसको भी वक्फ कह के हड़पने की भी कोशिश होती है, जैसे gyanvapi का चल रहा है। इंटरेस्टिंग पार्ट इज शंकराचार्य खुद tipu sultan को भी पत्र लिख रहे हैं कि मैं आपके विजय के लिए शतचंडी हवन कर रहा हूँ।
नमस्ते, डीएफआई jaipur dialogues की साइडलाइन से मैं हूं sanjay dixit और मेरे साथ हैं दो इतिहासकार, vikram sampath जी और aabhas maldahiyar ji, budding historian,
<laughs>
one established historian, one budding historian. आप दोनों का स्वागत है बहुत बहुत।
धन्यवाद।
तो मैं विक्रम जी आपसे पूछना चाहूँगा कि आप और आभास जी दोनों मिलके ये foundation of Indian historical and cultural research, ये इसका, इसकी स्थापना कर रहे हैं, इसको एस्टैब्लिश कर रहे हैं।
जी।
तो ये किस प्रकार होगी, इसकी क्या संरचना, क्या स्ट्रक्चर होगा इसका, और इससे आप क्या आपका इसका ऑब्जेक्टिव है, क्या उद्देश्य है?
जी। जी, थैंक यू संजय जी, हमेशा इट्स अ ग्रेट प्लेजर आपसे बात करने में और आपके माध्यम से jaipur dialogues के सारे दर्शकों से जो आपसे जुड़े हुए हैं। अभी विजयदशमी के दिन पे हमने ऐलान किया कि एक नई संस्था foundation for Indian historical and cultural research की शुरुआत होगी। अ, अभी ये हमने पहला स्टेप लिया है, इसमें बहुत लंबा रास्ता तय करना है, पर इसका जो मूल सिद्धांत है वो यही है कि फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम, जैसा आप जानते हैं, हमारे देश में जो नॉन लेफ्ट है, इतिहास ले, लेखन को लेके उतना सीरियसनेस नहीं दिखाते हम। हम सिर्फ ये कथानक फैलाते रहते हैं कि वामपंथियों ने ऐसा किया, इन्होंने ऐसी विसंगतियाँ, विकृतियाँ हमारे देश के इतिहास लेखन में किया है, पर उसका ऑल्टरनेटिव स्कॉलरशिप क्या है? ये कहना बहुत आसान है कि romila thapar जी की किताबें निकाल दें और उसमें बहुत सारी विसंगतियाँ हैं, पर उसको निकाल के उसके जगह पे क्या आप रखेंगे? एक alternative history of ancient India क्या हमारे पक्ष के लोगों ने किसी ने भी संशोधन करके उनके टक्कर के, उनके मुकाबले का एक किताब लिखा है? शायद नहीं। मध्यकालीन भारत का हो या मॉडर्न इंडिया का हो, फ्रीडम स्ट्रगल के हिस्ट्री को, तो आप तो जानते ही हैं कि यूपीएससी के परीक्षा में आज भी वही आर एस शर्मा, डी एन झा, आदित्य मुखर्जी, मृदुला मुखर्जी, इन्हीं के किताबें चलती हैं, क्योंकि उनका कोई ऑल्टरनेटिव स्कॉलरशिप है ही नहीं। हम सिर्फ आ, हाँ,
जैसे जदुनाथ सरकार, आर सी मजुमदार इत्यादि इनको हटा दिया गया है।
हटा दिया गया। और वो आ, मैं बार बार वही कहता हूँ कि जो नेशनलिस्ट हिस्टोरियोग्राफी का स्कूल था, जो जादूनाथ सरकार थे, आर सी मजुमदार, फिर वी के रजवाड़े, भंडारकर, जी एस सरदेसाई और फिर बाद में सीताराम गोयल जी, धर्मपाल, इन सब लोगों ने जो नींव रखी थी नेशनलिस्ट हिस्टोरियोग्राफी की, वो कहीं लड़खड़ा गई बीच में, स्पेशली स्वतंत्रता के बाद और जो वामपंथी दबाव में आकर आई सी एच आर के इन्फ्लुएंस से, जहाँ पे पैरेलल नैरेटिव्स का कोई स्थान ही नहीं था। तो इसके अभाव में कोई स्कॉलरशिप क्रिएट नहीं हुआ। ऑफ कोर्स मीनाक्षी जैन जी, बहुत सारे लोग हैं जो लिखते हैं, पर अभी भी यूनिवर्सिटी में बुक्स हो या फिर मेन स्ट्रीम स्कॉलरशिप हो, उसमें वही चीज़ें चलती हैं। और एक और चीज़ जो नोटवर्दी ये है कि वामपंथियों में एक romila thapar जी भी एंशंट इंडिया की एक्सपर्ट हैं, पर उनको संस्कृत का एक शब्द नहीं मालूम।
बिल्कुल।
और irfan habib जी खुद डंके की चोट पे कहते हैं अपने इंटरव्यू में कि मुझे न तो फारसी पता है ना अरबिक पता है।
कहते हैं। बिल्कुल।
तो हमने सोचा कि आज एक मॉडर्न इतिहासकार को इन सारी क्लासिकल लैंग्वेजेस, चाहे वो संस्कृत हो, प्राकृत, पाली, सेन तमिल, इन सब चीज़ों को अगर सीखना हो तो शायद एक दो ज़िंदगी उसमें लग जाएगी। तो इसलिए आइडिया ये था कि क्यों ना छोटे-छोटे वर्किंग ग्रुप्स बनाए जाए जो मल्टी डिसिप्लिनरी हो। एक मॉडर्न इतिहासकार, उनके साथ एक संस्कृत का पंडित या प्राकृत का पंडित या पाली हो या जो भी हो, जियोलॉजिस्ट, आर्कियोलॉजिस्ट, जेनेटिसिस्ट, ऐसे मल्टीपल डिसिप्लिन्स के लोग एक साथ बैठ के किसी एक विषय का बहुत ही you know deep research करें, संशोधन करें और प्राइमरी सोर्सेज को जाएं। प्राइमरी सोर्सेज जो बातें कहती हैं उनको उसी भाषा में ले और उस भाषा के जो स्कॉलर हैं, पंडित हैं, उनके द्वारा उनका डायरेक्ट ट्रांसलेशन हम करवाएं, ना कि वेस्टर्न ट्रांसलेशंस पे इतना हम रिलाई करें। तो अभी एक पायलट प्रोजेक्ट के तरफ तरह से हमने सोचा कि जब भी हम इस्लामिक आक्रांताओं के बारे में बात करते हैं तो वामपंथी यही बोलते हैं कि हिंदुओं ने भी बौद्धों पे अत्याचार किए, उनके मंदिर, उनके जो विहार है वो सब तोड़े। पर क्या ये फैक्ट बेस्ड है? क्या इसमें कोई ऐतिहासिक सत्य है? क्या इसमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है हमारे पास? ये हमें पता नहीं है और उसको काउंटर करने का हम हमारे पास बहुत कम आ, साधन है। आज भी आ, एक वो कैरावान का कोई आर्टिकल हो या किसी और का, बहुत सारे आज आजकल व्हाट्सएप हिस्टोरियंस भी आ जाते हैं जो नालंदा को एक्चुअली ब्राह्मणों ने आ, उसको जलाया, ऐसे बहुत सा
हाँ, मैं आभास जी की बैटल्स देखता रहता हूँ।
हाँ, तो <laughs> ऐसे लोग आ जाते हैं जिनका जवाब तथ्यों के आधार पे, और इसमें इमोशनल होके झगड़ा लड़ाई करने की ज़रूरत नहीं, तथ्य जो कहते हैं, प्राइमरी सोर्सेज जो कहते हैं, और उसी के आधार पे हम आ, मैंने देखा कि सावरकर जी पे जब मैंने काम किया, अगर आप प्राइमरी सोर्सेस में पुख्ता हो जाएं तो आपको कोई छू नहीं सकता। आपके पास फैक्ट्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, और लेफ्टिस्ट हिस्टोरियोग्राफी का जो रिसर्च बेस है वो भी उतना तगड़ा होता नहीं है। अगर आप सच्ची में अच्छा संशोधन करें तो आप उनको तथ्यों पे हरा भी सकते हैं। तो हमने सोचा ये एक टॉपिक से हम शुरू करें कि बौद्ध मत जो है वो क्या रिलीजन था। पहले तो अलग अलग दर्शन के स्कूल्स थे, सांख्या, वैशेषिका, मीमांसा, ऐसे बौद्ध, चार्वाक और जैन जो स्कूल्स थे उनके क्या इंटरेक्शंस थे एक दूसरे के साथ, और वो बौद्धिक दृष्टि से थी, ना कि एक दूसरे को मारने काटने का या हमसे जो इत्तेफाक नहीं रखते उनको मार देना है, जैसे अब्राहमिक फेथ्स करते हैं। तो ये पूरा journey of Buddhism in India through various royal families, किन किन ने उनको पेट्रनेज किया। हाँ, कुछ इंस्टेंसेस हुए भी होंगे, पुष्यमित्र शुंगा हो, मीरा कुला हो, शशांका हो, जिनके दौरान ये कुछ उन्होंने खंडित भी किया होगा, पता नहीं, अभी इन्वेस्टिगेशन करना है। पर अगर वो हुआ भी हो तो क्या वो थियोलॉजिकली सैंक्शन था, क्या वो उनका इंडिविजुअल पॉलिसी था, क्या ये एक धर्म का एक पॉलिसी था? तो ये सारी चीज़ें, और हम चाहते हैं कि ये प्रोजेक्ट्स देश के नामचीन जो विश्वविद्यालय हैं वहाँ पे इनको इंक्यूबेट किया जाए और एक्चुअल स्कॉलरली वर्क हो। तो वहाँ पे हमने पाँच छः ऐसे स्कॉलर्स को आइडेंटिफाई किया है, एक जो संस्कृत जानते हैं, एक जो टिबेटन जानते हैं, और एक प्राकृत और पाली के ज्ञाता हैं। साथ ही बुद्धिस्ट आइकोनोग्राफी, आर्कियोलॉजी से भी हमने किसी को कांटेक्ट किया है। आभास जी और मैं और हम सब लोग साथ मिलके दो दो तीन तीन लोगों का छोटे छोटे टीम्स, और इससे जो आउटपुट हो, शायद आठ दस महीने इस पर सुदीर्घ एक संशोधन किया जाएगा, और फिर उसके बाद अलग अलग माध्यमों से इसको डिसेमिनेट करने की कोशिश हम करेंगे। एक तो पहले तो किताबें, क्योंकि एज मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि there is no alternative to scholarship, तो किताबें आनी चाहिए, may be in a series, एक भारत सीरीज़ ऑफ बुक्स जो भारतीय इतिहास को नए सिरे से और प्राइमरी सोर्सेस के माध्यम से देखने के का एक नया नज़रिया, और फिर एकेडमिक पेपर्स, क्योंकि वो एक बैस्टियन है जो नॉन लेफ्ट ने कभी ब्रीच किया ही नहीं है। आज भी एकेडमिक्स में जैसे उनका दबदबा रहता है, तो पीयर रिव्यूड एकेडमिक पेपर्स हों, जर्नल्स हों, और फिर ऑफ कोर्स बाकी जो पॉपुलर मीडियम्स हैं, यूट्यूब है, पॉडकास्ट है, सोशल मीडिया, जिसमें हमारा you know हाँ आज आजकल ज़्यादा है, उसका भी एडवांटेज लेके ये सारे जो संशोधन किया किया गया है उसको जन सामान्य तक पहुंचाने की बात है।
दबदबा है आजकल।
तो अलग अलग ऐसे जो कंटेम्प्रेरी थीम्स हैं जिसका हिस्टोरिकल एक बैकग्राउंड है, रेलेवेंस है, कास्ट सिस्टम की उत्पत्ति कैसे हुई, कब जाके वो सॉलिडिफाई हुआ, हमारे शास्त्र ग्रंथ क्या कहते हैं, तो ऐसे बहुत सारे जो विषय आज ज्वलंत हैं उनके बारे में संशोधन करने का एक प्रयास है। इसमें बहुत वक्त लगेगा, जैसे मैंने कहा, इसीलिए कि ये एक पहला कदम है और शायद इसमें मैं आपके माध्यम से और आपके चैनल के माध्यम से जो जो राष्ट्रवादी लोग इसको देख रहे हैं, मैं यही आग्रह करना चाहता हूँ कि ये एक महायज्ञ जैसा है, अपने देश के इतिहास का पुनर्लेखन और जो जो विकृतियाँ इसमें आ गई हैं इतने दशकों में, उसको ठीक करने का एक महायज्ञ है। इसको, इसमें सबको जुड़ना चाहिए। अलग-अलग अलग-अलग कैपेसिटी में जुड़ सकते हैं और फाउंडेशन के थ्रू हम ये भी चाहते हैं कि कुछ फेलोशिप्स दिया दिया जाए लोगों को कि कुछ अल्प समय के लिए वो रिसर्च करें और the output should be at the end of it एक किताब आनी चाहिए। तो मेरा स्ट्रेस हमेशा वही रहता है कि book is the only answer. YouTube हो, ये सारी चीज़ हो, इंस्टाग्राम रील्स, ट्विटर, ये एक दिन रहता है, कल चला जाएगा, कल कुछ और आउटरीच करने के लिए कुछ मिल जाएगा, लोग इसको भूल जाएंगे। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं एज अ लेखक मैं मानना चाहूँगा कि हमारे मरने के सौ दो सौ साल बाद भी हमारी किताबें ज़िंदा रहेंगी। तो इसीलिए किताबें लिखना और संशोधित अच्छे documented research books, I think that will set the narrative straight. तो इसी उद्देश्य से इस फाउंडेशन का की शुरुआत की गई है। इसमें बहुत मेहनत लगेगी, बहुत पैसा लगेगा, बहुत सा बहुत सारे साधन, लोग, आप सब लोगों का साथ, ये सब चाहिए होगा। But I thought it is better to start, क्योंकि इससे हम हमेशा वही कुछ नहीं हो रहा है, रोना धोना, वहाँ कहाँ विध, विधवा विलाप करते रहते हैं कि कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, सरकार कुछ नहीं कर रही है, उन पे हमें नहीं कुछ बता, उनका प्रायोरिटीज़ अलग है।
रोना रोते रहते हैं।
ये सब एक सिविल सोसाइटी हम हम लोगों का की जिम्मेदारी है। हम अगर एक क्रिटिकल मास क्रिएट कर दें ऑफ पीपल, कंटेंट, मटेरियल, सरकार उसको अपने पाठ्य पुस्तकों में वगैरह में शामिल भी कर सकती है, उसके बाद उसको देखा जा सकता है। और मेन चीज़ है कि खाना पहले बने, उसको किस तरह से परोसा जाए वो बाद में देखा जा सकता है। पहले रसोई घर बनाएं, उसके बाद सामान इकट्ठा करें, एक बावर्ची ढूंढें, फिर सारे सब्जी काटें, रोटी बनाना शुरू करें, उसके बाद किस तरह से आर्टिस्टिकली उसको अलग-अलग तरीके से परोसा जाए, खाया जाए, वो बाद की बात सोची जा सकती है। तो इसी उद्देश्य से ये शुरुआत छोटी सी की गई है। देखना पड़ेगा कि ये कितना फैलेगा, कैसे होगा अगले साल सालों में, दशकों में।
<laughs> जी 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 जी। बाबा जी, आप भी फाउंडेशन से एसोसिएटेड हैं और आप भी पुस्तक लिख रहे हैं मुग़लों के ऊपर, और मैं आपकी ट्विटर बैटल्स देखता रहता हूँ।
जी।
<laughs> तो ये जो आपकी जो पुस्तक का आप लिख रहे हैं अभी सर्वप्रथम बाबर के ऊपर लिख रहे हैं, तो इतनी विशाल क्यों बन रही है? You are writing only for the scholar?
धन्यवाद संजय जी आ, समय देने के लिए और आ, इस हमारे फाउंडेशन के बारे में बात करने के लिए, और आपका सहयोग हमेशा से राष्ट्रवादी विचारों के लिए हमेशा से लगा रहा है और मुझे लगता है कि आपका सपोर्ट डेफिनेटली हमारे फाउंडेशन के लिए भी रहेगा। और जहाँ तक बाबर का सवाल है, तो कई बार ये सवाल बहुत लोगों के मन में भी उठ रहा होगा कि बाबर के ऊपर जो पुस्तक लिखी जा रही है वो इतनी बड़ी क्यों हो जा रही है, क्योंकि इससे पहले भी जितनी स्कॉलरली वर्क्स आई हैं बाबर के ऊपर, चाहे वो नाइनटीन ट्वेंटीज़ में हो, नाइनटीन थर्टीज़ में वर्क्स आई, बाबरनामा के ट्रांसलेशन को अगर हम छोड़ दें तो सारी पुस्तकें 200 पेज की, 220 पन्ने की या मैक्सिमम 300 पन्ने की पुस्तकें आई हैं। लेकिन जब मैंने बाबर को एज अ पर्सन पढ़ना शुरू किया, बाबर नाम पहली जर्नी बाबरनामा के ट्रांसलेशन से शुरू हुई, जो कि बेवरेज ने की थी नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, और मुझे कहीं ना कहीं ये कैरेक्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग लगने लगा। वो कैरेक्टर मेरे लिए इसलिए इंटरेस्टिंग था because उन्होंने उस सल्तनत का इस्टेब्लिशमेंट किया था जिस सल्तनत को उन सारी चीज़ों के लिए, बहुत सारी ऐसी चीज़ों के लिए क्रेडिट देने के लिए क्रेडिट दिया जाता है जो शायद उन्होंने नहीं दिया, लेकिन आज भी जैसे आर्किटेक्चर की बात हो या फिर डांस फॉर्म्स की बात हो, बहुत सारी चीज़ों में उन्होंने pattern they give a lot of support and they did a lot of contribution to it. तो मेरे मुझे लगा कि इसके जो फाउंडर हैं या फिर जिन्होंने इस सल्तनत की शुरुआत की उसके बारे में डिटेल में जानना चाहिए। और जब मैं शोध करना शुरू किया तो मैंने पाया कि हर बार बाबर की बात होती है, लेकिन हम उन सारे जगहों को भूल जा रहे हैं जहाँ बाबर की जर्नी हो रही है। जैसे जब बाबर भारत में एंटर करने की कोशिश कर रहा है तो journey is always through Kabul. जब वो काबुल में इंटर कर रहा है तो there are many tribes which he come across. बहुत सारे ट्राइब्स हैं जिससे उसका इनकाउंटर होता है, जिसमें से एक जुनबिल ट्राइब है। जुनबिल ट्राइब है जिसका जून ट्राइब भी जिसको बुलाते हैं, जो कई लोगों का मानना है कि तो बुद्धिस्ट, कई लोगों का जो अभी विक्रम जी जिसके बारे में जिक्र कर रहे थे, हिंदू और बुद्धिस्ट कॉन्फ्लिक्ट्स की आइडियाज़ आते हैं, तो कई लोग उसको बुद्धिस्ट बनाने की कोशिश करते हैं। कई लोगों का भी मानना है कि वो सूर्यदेव के उपासक थे। तो इस ट्राइब के बारे में मुझे जानने का मौका मिला। उसके साथ साथ ये समझना बहुत ज़रूरी था कि आखिर ऐसा क्या चल रहा था पूरे समरकंद के रीजन में या फिर जो सेंट्रल एशिया है कि वो भारत में आना चाह रहे थे। लेकिन अगर हम सिर्फ बा, बाबर के एंड रिजल्ट्स को देखेंगे, वो भारत में एंटर करता है और काफ़ी destruction destruction definitely was a part of his policy और काफ़ी लूट लेकर के वो जाते थे। जैसे कई बार लोग ये बोलते हैं कि बाबर आया और भारत कहीं होकर के रह गया, लेकिन this is very far from truth, क्योंकि जब मरणोपरांत भी उसकी उसकी ख्वाहिश भी थी कि वो उसको दफनाया भारत में ना जाए, बल्कि वो इनफैक्ट वो होम टाउन में जाना चाहता था। और उस बाबरनामा में उसने काफ़ी रिकॉर्ड्स देकर रखे हैं कि कैसे यहाँ से वो धन संपत्ति को उठा करके लेकर के जा कर के समरकंद और उज़्बेकिस्तान में अपने रिलेटिव्स को और अपने बेग्स वगैरह को डिस्ट्रीब्यूट करता था। तो वो आपको ये बताता है कि बाबर ऐसा आक्रांता नहीं था कि आकर के यहाँ पे सेटल हो गया, लेकिन उसका उद्देश्य था भारत से संपत्ति लेकर के जाना। उसने जब उसकी जर्नी काबुल तक है, यानी कि जब जहाँ तक उसको maximum Muslim population, where he is contact Muslim population, तब तक वो जिहाद की बात नहीं करता। लेकिन आखिर ऐसा क्या हो जाता है कि जैसे वो भारत में उस, उसकी एंट्री हो रही है, वो जिहाद की बात करना शुरू कर देता है। और इस्लामिक थियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से Babur was not a true Muslim, because जिस तरह से उसको, लेकिन जो इस्लामिक आइडिया ये भी कहता है कि when it comes to the greater good at times you will choose, वो जो कुफ्र होता है उसको आप सुपरसीड करके you will choose to do something which brings a greater cause to. तो बाबर उसी डायरेक्शन में चल रहा था और और बाबर के पूरे साइकोलॉजी को समझना बहुत ज़रूरी था। इसके लिए मैंने उनके how he looks at the Timur, Timur को वो कैसे देखते हैं, what kind of relationship which he held with Timur. कई लोगों का ये मानना है कि दे वर Mughals, जबकि उन्होंने खुद को कभी Mughals नहीं बुलाया, उन्होंने खुद को हमेशा टिमुरिड बुलाया। और इसको समझने के लिए भी ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बाबर का रिश्ता एग्जैक्टली तैमूर से क्या था, क्योंकि Timur was very Persianized in his character और उनका पर्पस था पूरे विश्व भर में इस्लाम को स्थापित करना है, and Timur was very clear with it. लेकिन अगर आप बाबर के अर्ली एज को अगर नहीं समझेंगे तो आपको ये नहीं समझ में आएगा कि कैसे वो कैरेक्टर का क्रिएशन हो रहा है और पूरे मुगल सल्तनत को या जो टिमुरिड सल्तनत है उसको हम समझ नहीं पाएंगे। तो I took a conscious decision that I will start from चौदह सौ चौरानवे में जब उनके पिता की मृत्यु हो जाती है और उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है थ्रोन को लेने की, लेकिन उनके आगे पीछे जितने भी कजन्स हैं they are behind him, no one wants him to grow. बहुत ही ट्रेजिक लाइफ वो बिता रहे हैं Babur, is having a very tragic life. लेकिन उसके बाद उनकी जो नानी है वो उनको तैमूर की कहानी सुनाती है, चंगेज़ खान की कहानी सुनाती है, कॉन्करिंग एक्सेट्रा। सो इन सारे एस्पेक्ट्स को मैंने कवर किया है। और पहली वॉल्यूम जो है वो बाबर के second failed attempt to enter Hindustan वहाँ पे रुक रही है। और अगले वॉल्यूम ऑनवर्ड्स इस मैटर पे भी डील करूँगा कि कैसे इस्लामिक कॉलोनिज्म का एक्चुअली अर्थ क्या था, क्या आखिर ऐसा था कि थर्टीन सेंचुरी, फोर्टीन सेंचुरी और ट्वेल्थ सेंचुरी, टेंथ, एलेवेंथ सेंचुरी हमेशा से मुस्लिम आक्रांता भारत में आना चाहते थे, क्या सिर्फ उसका इकोनॉमिक पर्पस था या उससे भी ज़्यादा वो कुछ करना चाहते थे। तो इसका जैनरमस होना इनविटेबल था, इसको मैं अवॉइड नहीं कर सकता था। और जस्ट में मुझे उम्मीद है कि दो वॉल्यूम मिला करके बाबर के साथ पूरी जस्टिस कर देगी और I won't say कि शायद इसके बाद पुस्तकें नहीं लिखी जाएगी, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ कि ये ऐसी पुस्तक होगी जो आपको बाबर के बारे में या फिर मुग़ल सल्तनत के बारे में के फाउंडर के बारे में जितनी जानकारी हो सकती है वो दे देगी।
इसके बाद फिर आप जो बाबर के जो वंशज हैं उनके बारे में लिखेंगे, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब।
जी। जी, हुमायूं पे हुमायूं के एस्पेक्ट को मैं बाबर की वॉल्यूम टू में ही एड्रेस कर लूँगा। हुमायूं पे मैं ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करूँगा क्योंकि Humayun is not that significant to great extent. और अकबर के लिए मैं श्योर नहीं हूँ वेदर वो वॉल्यूम एक में जाएगी या दो के लिए, लेकिन Akbar will be a very important character जिसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। और हाँ, भारत का पर्सपेक्टिव देना बहुत ज़रूरी है कि अगर वो जिस भी रीज़न से ये आक्रांता जा रहे थे या फिर बाद में वो अगर यहाँ के हो गए, खैर that's insignificant, matter of the fact is that वो यहाँ पे आए और उनका कम्युनिकेशन यहाँ के लोगों से कैसा था, वो कैसे उनसे डील करते थे, उनका स्टेटस क्या था उनके सल्तनत में, क्या उनको जो बोलते हैं कि लोग अमीर हो रहे थे वो हो रहे थे कि नहीं, क्योंकि जो इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स हैं वो साफ दिखाते हैं कि जो मुग़ल काल में भारत की जीडीपी तो कांस्टेंट थी टू सम एक्सटेंट, लेकिन जीडीपी पर कैपिटा पहली बार भारत में मुगल काल में नेगेटिव में गई, that is minus one, this is the only period. So there is lot to cover, long journey to walk. उम्मीद है कि शायद ये पूरी हो जाएगी जैसे मैं सोच रहा हूँ, बट लेट्स सी.
जी, तो विक्रम जी आप भी टीपू के ऊपर दो वॉल्यूम्स लिख रहे हैं, मैंने सुना।
<laughs> जी, उससे पहले संजय जी आई थिंक ये बात भी कहनी ज़रूरी है कि आभास जी की जो किताब के लिए और कुछ और अन्य किताबों के लिए अभी हाल ही में आशा जडेजा मोटवानी जी नाम की एक वेंचर कैपिटलिस्ट जो यूएस में है, वो उन, उनके अपने फाउंडेशन से एक फेलोशिप हमने शुरू किया था। उनके जो पति थे उनके मेमोरी में Rajiv circle scholars for history. तो आभास जी के साथ साथ छः और लोग, अरविंदन नीलकंठन, अनीश गोखले, श्रीजीत दत्ता, प्रबल रॉय चौधरी, वी एन प्रभाकर एक प्रोफेसर और अंकुर कक्कर, इन सबको फेलोशिप दिया गया था। और वो भी वही था कि एक डेढ़ साल के अंदर एक मैनुस्क्रिप्ट तैयार होना है और सब लोग इस पे काम कर रहे हैं। और अभी शायद इनके बाद एक के बाद एक पाँच छः और किताबें आ जाएंगी इस अलग-अलग विषयों पे वो सब लोग काम कर रहे हैं।
अलग अलग विषयों पर।
और रही बात मेरी, हाँ, मैं अभी ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट ख़त्म हो चुका है। बहुत शायद सावरकर से भी मोटी <laughs> किताब होगी ये, ऑलमोस्ट ढाई लाख जो वर्ड्स हैं वो ख़त्म हो चुके हैं मेरे। और बहुत हैदर अली और tipu sultan, क्योंकि मुझे लगता है कि tipu sultan को समझने के लिए उनके पिता हैदर अली, उनकी ज़िंदगी और उनका जो एटीट्यूड टू लाइफ वो जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो बाय डिफ़ॉल्ट रूलर्स नहीं थे। They came from the rags to riches और लिटरली वाडियार मैसूर के जो हिंदू राज परिवार था, वाडियार परिवार, उनसे सिंहासन उन्होंने छीन लिया था हैदर अली ने। और उनमें और टीपू में क्या अंतर था, स्पेशली धर्मांतरण के बारे में हो या फिर attitude to non Muslims and all of that, तो वो जानने के लिए हैदर पे ऑलमोस्ट काफ़ी स्ट्रेस दिया। और उसके बाद tipu sultan और उनकी ज़िंदगी, उनके अच्छे बुरे सारे कर्म, मुझे लगता है एक इतिहासकार को जज होने का कोई वो लग्जरी ही नहीं है, सिर्फ फैक्ट्स क्या बोलते हैं, जो अवेलेबल फैक्ट्स हैं, कुछ अच्छे भी अगर उन्होंने काम किए हैं तो उसको भी दर्शाना चाहिए, और कुकर्म तो बहुत ज़्यादा ही हैं, तो उसको <laughs> उसको एक जगह पे you know सम्मिलित करके एक डेफिनेटिव बायोग्राफी बन जाए, जैसे सावरकर पे जिस तरह से मैंने कोशिश की पाँच साल संशोधन करके कि every aspect related to him जो आज मुद्दा बन जाता है वाद विवाद के लिए और राजनीतिक विवाद में, तो उन सब का एक definitive answer based on facts मिल जाए।
<laughs>
तो tipu sultan, और ख़ासकर मैं बैंगलोर में रहता हूँ जहाँ अभी एक ऐसी सरकार है जो टीपू जयंती मनाती है, तो वहाँ पे इसका क्लैरिफिकेशन करना और जो जो धूल है उस पर उसको क्लियर करना और टीपू की का जो सही चित्र है वो लोगों के सामने रखना, तो इसमें इसीलिए इतने पन्ने और इतने वर्ड्स लग रहे हैं। पर I am sure जिस तरह Savarkar despite being such a voluminous two volumes, लोग लोगों ने उसको पढ़ा, उसको बहुत सराहा। मैं आशा करता हूँ कि ये tipu sultan की किताब भी लोग इस, इसी तरह से इसका स्वागत करेंगे।
वैसे तो टीपू बड़ा पोलराइजिंग फिगर है और न केवल उस समय <laughs> आज भी है वो।
हाँ, अब आज भी, आज जी जी।
और एक ये देखा गया है कि ये मुझे लगता है कि जो भारत का इमीडिएट पोस्ट पार्टीशन इतिहास है उस पर भी हमें दृष्टि संभवतः डालनी पड़ेगी, और हो सकता है आपकी जो फाउंडेशन आ रही है या जो आपने बताया जो फेलोशिप्स
हम्म। जी। जी। जी।
मोटवानी फाउंडेशन की तरफ से हैं उनमें ये कवर होगा कि जो पूरा का पूरा खिलाफत के बाद से एक नैरेटिव बना,
जी। हम्म। हम्म।
जो हम ये कह सकते हैं कि वही जो बात आती है जो आजकल हमास के चार्टर में लिखी हुई है कि जो स्थान एक बार मुगल बादशाहत में रह गया वो हमेशा के लिए उनका वक्फ हो गया।
हम्म, हम्म। वक्फ हो गया। <laughs> हाँ।
तो कहीं कहीं ना कहीं ये जो महिमा मंडन जो होता है इस्लामी शासकों का, उसके पीछे ये भावना है और हमारी जो राजनीति है वो एक प्रकार से अपनी तुष्टिकरण की राजनीति में उस भावना को और भी बढ़ाती है।
जी जी। हाँ। बिल्कुल, और जो वक्फ के प्रॉपर्टी नहीं है वो उसको भी वक्फ कह के हड़पने की भी कोशिश होती है, जैसे Gyanvapi का चल रहा है।
<laughs>
आ, सारे pre independence records British courts ने आ, फैसला किया है कि वो आ, जो मस्जिद के, तथाकथित मस्जिद के आसपास जो ज़मीन है वो वक्फ डेडिकेटेड हुआ ही नहीं था। आ, सिर्फ उसको तोड़ा गया, पर उसके जगह पे क्या बनाया गया, क्या उसको डेडिकेट किया गया, कोई दस्तावेज़ नहीं, कोई रिकॉर्ड्स नहीं। फिर भी उस पर अपीज तुष्टिकरण के चलते हम इन सबको, हम हमारे जो जो सेक्रेड स्पॉट्स हैं उनको देते रहते हैं। और ज, जब तक हम देते रहेंगे लेने के लिए लोग they are ready, they are waiting eagerly. तो आई थिंक दैट रेजिस्टेंस जो है, uh, कोई पूछ सकता है कि what is the big deal, क्यों उसके पीछे पड़े हैं हम, उदार चरिता नाम तू वसुधैव कुटुंबकम, वो सब हम बोल के हम सब दे देंगे।
वसुधैव कुटुंबकम।
आप देते रहेंगे तो दे दे के देश का बंटवारा भी इसी इसमें हो गया। अभी बहुत बंटवारे, जितना हम देते रहेंगे उतना लेने के लिए लोग तत्पर खड़े हैं। तो आई थिंक आज वापस लेने की भी एक अवेयरनेस आ गया है कि thus far and no further. और कुछ जगह ऐसे हैं जो हमारे सांस्कृतिक विरासत हो, हमारा जो psyche of an Indian mind, a Hindu mind, उसमें बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। काशी खंड में, स्कंद पुराण में जिस तरह से काशी का वर्णन है या मथुरा के बारे में जो आस्था है, इस तरह अयोध्या का है, उन सारे ऐसे जो इम्पॉर्टेंट तीर्थ क्षेत्र हैं उनको वापस लेने में हमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उसमें कोई प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट वगैरह, मैं लॉयर तो हूँ नहीं, पर उसके बावजूद हमें उस पर डट के we need to I think fight back and provide that resistance.
तो आभास जी, आप मीडिएवल पे और विशेषकर मुगलों पे काम कर रहे हैं, लेकिन प्रश्न तो वही आएगा, आप प्राइमरी सोर्सेस स्वयं पढ़ सकते हैं क्या?
जी, तो ये सवाल हमेशा मुझे खटक रहा था और जब मैंने खुद irfan habib के के, के मुँह से सुना कि वो पर्शियन में उतने विद्वान नहीं है, वो जस्ट काम चला लेते हैं कई बार। फिर ऑडिटर्स के
मैंने तो उनको सुना है दूरदर्शन पे कहते हुए कि उनको पर्शियन और अरबिक बिल्कुल नहीं आती।
हाँ, तो कई जगह पे उन्होंने ये क्लेम किया कि थोड़ी बहुत पर्शियन वो समझ सकते हैं। सो हाँ, सो फिर जो सबसे अभी के टाइम में भारतवर्ष में बहुत सारे लिटरेचर फेस्टिवल में जो अभी रिसेंट टाइम तक जिस हिस्टोरियन को काफ़ी सेलिब्रेट किया गया ऑड्रे ट्रश के, सो उन्होंने औरंगजेब को काफ़ी ग्लोरीफाई किया और उनका बड़ा फेमस स्टेटमेंट है कि he build more temples than he broke और समथिंग लाइक दैट, ऐसा कुछ उन्होंने कहा है।
हाँ, उतनी तो मैं भी समझ सकता हूँ।
तो और उनकी भी पकड़ पर्शियन पे बिल्कुल भी नहीं है। अब वो क्लेम करती हैं बट ऐसा लगता नहीं है कि ऐसा है।
कौन?
ऑलरेड के।
हाँ हाँ के। हम्म।
तो उन्होंने जितने भी औरंगज़ेब के फरमान वगैरह को ट्रांसलेट करके किताबों में डालना शुरू किया, वहाँ पे बहुत सारे चीज़ों को उन्होंने एक अलग डायरेक्शन में मोड़ दिया है। जैसे अगर आप काफिरों के लिए जो कंटेम्प्ट है औरंगज़ेब के मन में, वो तो काफिर का अर्थ उसका वहाँ पे ये था कि non Muslims as in Hindus in the maximum cases, because वो भारतवर्ष में ऑपरेट कर रहा था।
हम्म।
तो वहाँ पे उनका ये कहना है कि काफिर का अर्थ ये है पर्सन who conceal something या हाइड समथिंग, और जो गलत कर रहा है, जो कि एक बेसिक मीनिंग जिससे काफिर यहाँ से मीनिंग है, she argues around that line. So ये हिंदुओं के लिए कुछ कंटेम्प्ट नहीं था यहाँ।
<laughs> और हिंदुओं का लिव्ड एक्सपीरियंस है वो मैटर ही नहीं करता है।
तो जब हाँ, सो अब ये कहना था कि ideologically he was not posed against the Hindus, और ये आपको उनके, और ये अगर आप दो मिनट के लिए उन आर्टिकल्स को भूल जाएं कि articles can be opinion pieces, जिन्होंने पेपर्स लिखी हैं, जितनी भी पेपर्स उनकी पब्लिश हुई हैं, और वो पेपर्स भी इन सारे आर्ग्यूमेंट को लेकर के आती हैं, चाहे वो नालंदा विश्वविद्यालय का विध्वंस हो या फिर उसके पुस्तकालय का जला देना, वो बख्तियार खिलजी को मानने के लिए तैयार नहीं है।
<laughs> हम्म।
सो वहाँ से जब वो नैरेटिव लेती हैं तो वो हमेशा ये केस बिल्ड कर रही हैं कि हिंदुओं के लिए ना ही कंटेम्प्ट था, ना ही उनके मन में दूसरों के लिए कोई प्रॉब्लम थे। यहाँ पे जो ब्राह्मण्स ऑपरेसर थे, और बहुत सारे केसेस में ऐसा हुआ था कि जैसे काशी के मंदिर का एग्जाम्पल दिया गया है कि यहाँ पे कुकर्म किए जाते थे, इस वजह से औरंगजेब ने लोगों को मदद करने के, सो ऐसे बहुत सारे, तो इट वॉज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि I go back to the primary source. और जैसा जदुनाथ सरकार जब उन्नीस सौ तिरानवे में he was saying a goodbye to profession, और उन्होंने is said to his pupils and peoples of pupils of pupils कहा कि ये भारत का स्वर्णिम समय है। ये उन्नीस सौ तिरानवे में बोल रहे हैं क्योंकि अब हमारे पास एक्सेस है to a lot of things, और हम प्राइमरी सोर्सेज में जा सकते हैं और उनके जो ऑथोरिटी, जो ऑथोरिटी और जो लैंग्वेजेस हैं उनमें जाकर के उसको पढ़ सकते हैं और हम इतिहास का आकलन सही नज़रिए से कर पाएंगे। लेकिन उन्होंने कहा ये स्वर्णिम अवसर है, और शायद उन्नीस सौ साठ सत्तर के बाद से वो जिस स्वर्णिम समय को देखना चाह रहे थे वो शायद कभी नहीं आया। और उसके बाद से प्राइमरी सोर्सेज का अर्थ हो गया ट्रांसलेशंस को पढ़ना। और जैसे romila thapar के बारे में हम बात कर रहे थे, उतना बात नहीं किया, उनका नाम लिया गया, तो romila thapar ने जो आ, पुस्तक लिखी है अशोक के ऊपर, बुद्धिज़्म के ऊपर, वहाँ पे एक और सोमनाथ के ऊपर। तो सोमनाथ के पुस्तक में वो मुस्लिम स्कॉलर को कोट कर रही हैं, कोट कर रही हैं रादर साइट कर रही हैं। कोट करना मतलब वो उनके बताना कि वो क्या शब्द कह रहे हैं। तो वहाँ पे उनको साइट किया उन्होंने और वो ये केस बताती हैं कि सोमनाथ को इसलिए तोड़ा तोड़ा गया क्योंकि ये परसेप्शन था कि जब जो आइडल्स तोड़े गए थे मक्का में, तो उनमें से एक जो आइडल था, ये एक मूर्ति थी, वो छुपा करके ले आया, उसको यहाँ प्रिजर्व किया गया था। तो वो उस पर्टिकुलर आइडल को डिस्ट्रॉय करने के लिए हिंदुओं के अगेंस्ट कुछ नहीं था, बल्कि उस आइडल को, वो ट्रेडिशन को पूरा करने के लिए जो भी आप मानिए सारे आइडल, इसलिए उसको तोड़ा गया। ये romila thapar कह रही हैं और वो कोट कर रही हैं एक मुस्लिम स्कॉलर को of nearly close by time. लेकिन जब आप मुस्लिम स्कॉलर को पढ़ेंगे तो आप ये पाएंगे कि वो ये बोल रहा है कि ऐसा ट्रेडिशन कुछ लोगों का ये कहना था, बट वो ये नहीं बोल रहा है कि जो इन्वेडर है उसने इसलिए तोड़ा, वो ये कारण नहीं बता रहा है। लेकिन romila thapar जी ने ये कंक्लूड कर लिया है और ये माना जाता है कि because वो तो romila thapar हैं और आ, तो वो सोर्सेज की पक्की होंगी, उनको she would have gone through the original manuscripts. तो मुझे ऐसा लगा कि ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट को इंस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने I began to learn Persian from a, and this is during the Covid period. उस समय मैं इस्लाम के इतिहास पे काफ़ी रिसर्च कर रहा था and that's when I came across one scholar. एक स्कॉलर थे, ईरान के हैं, वो अपने बारे में ज़्यादा लोगों को बताते नहीं है फॉर ऑब्वियस रीजंस। सो उनको काफ़ी इंटरेस्ट आया मेरे uh, काम में जब मैं इस्लाम पे काम कर रहा था। उन्होंने मुझे बताया कि if you want to work in it you need to know the language, so at least तुमको पर्शियन तो सीख ही लेना चाहिए कि तुम मैन्युस्क्रिप्ट पढ़ो, then you can go back to Arabic and so on and on. तो उन्होंने मुझे कोविड के समय में पर्शियन सिखाना शुरू किया और अब ऐसा समय आ गया है कि मैं बाबरनामा के पूरे मैन्युस्क्रिप्ट को पढ़ सकता हूँ। I can read it and I was surprise to know जब मैं आर्काइव में जा कर के बाबरनामा को एक्सेस करने के लिए गया, सो दस के अंक में भी लोग नहीं थे जिन्होंने पहले इस मैन्युस्क्रिप्ट को एक्सेस किया है, जबकि बाबर के बारे में कितने लोगों ने लिखा है। बहुत सारे पुस्तक हैं, जैसे मैं आपको बता रहा था कि दो सौ पन्ने की किताबें हैं, तीन सौ पन्ने की किताबें हैं, सारे सेकेंडरी टर्शरी पता नहीं क्या क्या सोर्सेज हैं।
सारी सेकेंडरी सोर्सेस हैं उनकी।
और यहाँ पे तो इस लेवल का क्राइम हो गया कि आप को साइट कर रहे हैं एक हिस्टोरियन को, आप बोल रहे हैं कि उसके बेस पे आपने ओपिनियन बना दिया, जैसा मैंने romila thapar के जी के बारे में बताया, लेकिन वो खुद जो स्कॉलर है, वो स्कॉलर या हिस्टोरियन या कोर्ट हिस्टोरियन जो मुस्लिम हिस्टोरियन है, वो ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा है। तो इनफैक्ट मैं तो ये देख रहा हूँ कि अगर हम मान रहे हैं कि आक्रांताओं के जो कोर्ट हिस्टोरियन है वो उतने विलेन विलेनिक नहीं थे नेचर में जितना जिस तरह का काम इन लोगों ने किया है, क्योंकि ये तो उनसे दो कदम आगे बढ़ गए। तो फिर मुझे इस रीज़न से एक्चुअली मैं पर्शियन सोर्सेज को पर्शियन लैंग्वेज सीखना शुरू किया और अब मैं पर्शियन मैन्युस्क्रिप्ट पढ़ सकता हूँ।
I won't say कि ये कोई अचीवमेंट वगैरह नहीं है, इट्स मोर मोर लाइक अगर आप एक जर्नी पे चलना चाह रहे हैं, अगर आपने वो, वो पाथ को चुना है तो आपको तो उस पाथ के लिए तैयारी करके जाना ही पड़ेगा ना। वो कोविड का पीरियड था जब हम when we when flights were not operating, we were doing the road trip, तो you completely prepared, खाना लेके जा रहे हैं आप, you just get prepared for the trip. तो ये वो ट्रिप है, तो उसके लिए मुझे लगा पर्शियन सीखना चाहिए। I learn it and अगर कल को मुझे कभी मौका मिले ऑड्रे ट्रुस्के के साथ डिबेट करने का या to discuss the matter, which I am sure that she will not come up front, तो I can directly go to the take the source, I can take in front of her, say कि यहाँ पे तो वो करेंगे ही नहीं।
लेफ्टिस्ट डिबेट तो करते ही नहीं है ना अपने क्लब के अलावा।
<laughs>
<laughs>
<laughs> मैंने भी romila thapar को jaipur dialogues में आमंत्रित किया था, तो आपको बताऊं उनको उनका बड़ा उनका मेल आया, very gracious of her, she replied.
सो अच्छा,
उन्होंने कहा कि at that time I will be touring in Rajasthan and therefore I will not be able to come to Jaipur Dialogues.
अच्छा। Okay. <laughs>
Rajasthan से जयपुर बहुत दूर था। <laughs> तो ये जो किस्सा है जो ये बता रहे हैं ना, वो क्या कि काशी में जातियाँ होती थी, उसका जो सोर्स है वो आपको पता है कौन है?
हम्म। हम्म।
पट्टाभी सीतारमैया।
ओह, अच्छा।
और पट्टाभी सीतारमैया ने ये बात बताई एनजी गोरे को, और फिर एनजी गोरे ने ये मेहंदले साहब से शेयर करी, और बाद में पट्टाभी सीतारमैया ने कई लोगों को ये बात कंफर्म भी करी, और उन्होंने ये भी कहा कि मुझसे गांधी ने कहा था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ओह,
<laughs> अच्छा। <laughs> इंटरेस्टिंग।
this is
<laughs>
और उसके बाद फिर वो जो है, क्या नाम उसका, वो रिचर्ड
Eaton.
ईटन, ईटन।
ईटन, उसने पिकअप की, और वहाँ से ऑड्रे ट्रूस्के ने पिकअप की। ये इसका पूरा का पूरा
Yeah.
<laughs>
बैकग्राउंड ट्रेस है।
So, but as far as we are discussing it, so, uh, because he will come across it when, uh, Tipu के केस में, तो he will come across to it. Even the story of giving aid to 156 temples is also comes out of a lecture जो उन्नीस सौ बानवे में दिया गया था, और उसका रेफरेंस था one, uh, he was referring to a VC in Mysore University. He said that this list was given by him, और, uh, जब वो VC exist कर रहे थे उस मैसूर यूनिवर्सिटी में, it was some Pandey ji who had given this lecture around, uh, Tipu. So that's, uh, and, uh, that time he was around 17-year-old kid. So a 17-year-old kid, this Mr. Pandey, would have got the list of the temples which Tipu aided, uh, give the aid to, uh, <laughs> back then. So, uh, you know, there's a source referencing, cross-referencing काफी dubious है इनका.
वो तो आई थिंक लेफ्टिस्ट का एक बड़ा स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है कि एक बंदा कुछ कहेगा <laughs> और फिर दूसरा उसको कोट करेगा,
सर्कुलर रेफरेंसिंग। हम्म, मैं आपको कोट करूंगा, आप इसको, वो हमें ऐसे,
और ये सर्कुलर रेफरेंस बना के, और ये जो ख़ास तौर से श्रृंगेरी मठ वाली जो बात आती है, वो भी
या
मेरे ख्याल से I am not an authority on it कि थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर के बाद में when he was in a very bad way और his sons had been taken hostage और सब कुछ हो गया था और he wanted to pacify
या या Hindu community.
Hindu community, उस टाइम पे कुछ इस तरह का किया था, but that hardly has any meaning because he was under under duress at that time.
पर एक्चुअली मैं एक्चुअली श्रृंगेरी मठ भी गया था, वहाँ के आर्काइव्स देख के आया था, तो उसमें of course in the book I will elaborate more, but even Hyder Ali maintained lot, there are lot of reverential letters जो हैदर अली ने भी लिखा है शंकराचार्य को, uh, पर वो वो सब शायद it's a part of the politics. आज जैसे और uh, ब्राह्मणों में वहाँ स्मार्थाज और uh, जो अयंगार्स अयंगार्स के खिलाफ थे, क्योंकि जो अयंगार कम्युनिटी था वो मैसूर की महारानी के साथ काम कर रहे थे, तो इसलिए उनको तो दिवाली के रात पे उन, उनका वध कर दिया मंड्यम अयंगार्स।
Mandyan
और फिर the other this thing were the Madhvas, Madhvas को भी उन्होंने कोऑप्ट कर दिया। पूर्णैया जो उनका दीवान था वो माधवा ब्राह्मण था। तो ये ब्राह्मणों में, हिंदुओं में जो अलग अलग कास्ट थे उसका तुष्टिकरण जैसे आज के राजनेता करते हैं, तो ये सारे कोई संत महात्मा तो थे नहीं, ये सब राजा थे। तो कौन सा you know vote bank को कैसे अपीज करना है वो इनका मकसद था। पर the interesting part is Shankaracharya खुद tipu sultan को भी पत्र लिख रहे हैं कि मैं आपके विजय के लिए शतचंडी हवन कर रहा हूँ, यहाँ पे सहस्र चंडी जप हो रहा है, कई सारे ब्राह्मण जो हैं वो तुंगभद्रा नदी में यहाँ तक नदी में उतर के कितने दिन नदी में खड़े होके आपके विजय के लिए जप और प्रार्थना हो रही है, और किसके खिलाफ? मराठाओं के खिलाफ। तो <laughs> शायद वहाँ जगत गुरु का भी he must be under the compulsion कि रियासत का राजा है वो, तो उसकी अगर छत्र छाया चाहिए हो तो you have to comply with him. तो ऐसे इट बिकम्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड <laughs> कि
अरे ये टीपू की बात हो रही है तो टीपू को <laughs> बड़ा ग्लोरीफाई करते हैं ख़ासतौर से आजकल के जो जो चल रहा है वहाँ पर नैरेटिव आपके यहाँ कि भाई वो फ्रीडम फाइटर था।
अरे।
तो ये कैसा फ्रीडम फाइटर था जो कि युद्ध लड़ रहा है तो एक पार्ट अंग्रेज है, एक पार्ट मराठा है, एक पार्ट निज़ाम है।
वो एक बात है संजय जी, बट फ्रेंच के साथ तो लड़ा लड़ रहा था वो, इतने सारे एम्बेसीज वहाँ भेजा फ्रांस के लुई द सिक्सटीन्थ को, और बाकी मॉरिशस भेजा उन्होंने, Isle of France, asking the French support. और French were no less colonial. Pondicherry में कब्जा हमें पूरे भारत के बाद बहुत दशकों बाद मिला वहाँ से स्वतंत्रता। और अफगानिस्तान के ज़मन शाह को वो चिट्ठी लिखी कि आप भारत पे, खलीफा को लिखी, टर्की, सारे ईरान, शाह पर्शिया, सबको लिखा कि आप इन्वेड करो, और बहुत ही क्लियर एक एजेंडा, दो साल का इन्वेजन, जहाँ आप वहाँ से काबुल अफ़गानिस्तान से आप आइए, मैं साउथ से आता हूँ और फिर पहले दिल्ली में जो शाह आलम बैठे हैं उनको तो ये काफिरों ने इनकैपेसिटेटेड कर दिया है, हम उनको निकाल के वहाँ पे इस्लाम का झंडा फैलाएंगे, फिर कैसे बंगाल की तरफ जाएंगे, बंगाल को कैप्चर करेंगे, फिर पूरे देश को अपने बीच में बांट देंगे।
ज़मन शाह को चिट्ठी लिखी, खलीफा को चिट्ठी लिखी।
And very clearly this thing is we have to establish a Islamic sultanate in the whole of India, काफिरों का दमन करके। तो इट इज़ वेरी क्लियर उसमें फ्रीडम फाइट का of course he was very brave और अंग्रेज़ों के खिलाफ उनको एक तरह से नफ़रत की भावना तो थी, बट उनको निकाल के उनकी जगह पे हमें कहाँ धकेल रहे थे वो।
वैसे एक टर्म देखा जा सकता है इसमें, if you really look at it in the Quranic terms, तो freedom means freedom from
हाँ, infidels <laughs> वो भी हो सकता है।
<laughs> freedom from infidels, freedom from कुफ्र। कुरानिक टर्म्स जो है, oppression, injustice, evil, mischief, all of them mean only one thing, infidelity.
hmm, हाँ, <laughs> सारी बुरा बुरी
Two two point two five four
<laughs>
या लेकिन it's very interesting.
Quran, एक एक मिनट में उसको कंप्लीट करूं। कुरान two point four, two point two five four, अल बकरा दो सौ चौवन, क्या कहता है वो?
हाँ,
अल काफिरून हु अल जालिमून, जो काफिर है वही जालिम है।
हम्म,
वो <laughs> काफिर इज द ऑप्रेसर. और उसको जब आप ट्रेस करेंगे और बाकी सबसे, मैंने इस पर काफ़ी काम किया हुआ है, तो it works out.
हाँ,
The greatest sin, oppression, sin, evil is unbelief.
या
हिदायत ना मानना जो है वो सबसे बड़ा जुल्म है।
हम्म,
तो वो जो कहता है, जो फ्रीडम की बात करता है, तो ये actually talks of freedom from oppression.
हम्म,
और ऑपरेशन क्या है? तो जब ये लोग ग्लिबली बात करते हैं ना, they don't go deep into it.
हम्म, हम्म,
तो उसने कहा, आप उसमें आएगा कहीं, वो ज़रूर फ्रीडम की बात करेगा, but that is freedom from oppression.
हम्म, बिल्कुल, या या
There's a beautiful book by Brigadier S K Malik. It's called The Quranic Concept of War.
हम्म,
तो उसको आप पढ़ें कभी।
हम्म, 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 हम्म,
Not a very big book, मेरे ख्याल से अबाउट सौ पेज की बुक है वो।
अच्छा,
तो बड़ी क्लियरली डिलीनिएट करती है। और इसीलिए लोग कहते हैं कि भाई आप कश्मीर दे दोगे तो आगे कुछ मांगा जाएगा, आप वो दे दोगे तो फिर आगे कुछ मांगा जाएगा।
हम्म,
सोहरावर्दी ने बोला था, quoted Suhrawardy in my book, Suhrawardy ने बोला था कि पाकिस्तान is not only our, it is not our last demand,
hmm. <laughs>
it is only our latest demand.
हम्म।
<laughs> So demands are never ending.
हाँ, वो छीन के लिया है पाकिस्तान, हंस के ले लेंगे हिंदुस्तान, ये सारे 1946-47 में आते थे वो नारे। <laughs> तो गज़वाए हिंद का प्रोजेक्ट तो हाँ, हाँ।
लड़ के लिया है पाकिस्तान, हंस के लेंगे हिंदुस्तान। कैफ बनारसी
हम्म, हम्म, हम्म।
<laughs> quoted the gentleman. तो ये सारे के सारे यहीं रहे।
अच्छा। <laughs>
आप हमारे कैफी आजमी साहब ने उस समय कहा कि अगली ईद पाकिस्तान में मिले, मिलेगी।
हम्म। <laughs>
इनके हमारे जावेद चीचा जी, श्रीयुत जावेद अख्तर, इनके मामा जी थे मजाज लखनवी, वो नज़में लिखा करते थे खूब जम के, तराने, कौमी तराने। ये सब बाद में सारे के सारे इप्टा में और पीडब्ल्यूए में आ गए और सारे के सारे नेशनलिस्ट बन गए अंडर अबुल कलाम आज़ाद साहब।
हाँ। <laughs>
<laughs> इट इज़ वेरी फनी। तो आप दोनों महानुभावों का बहुत बहुत धन्यवाद, और मैं आशा करता हूँ कि आपका जो ये उद्यम है foundation of Indian historical and cultural research, ये अपने उद्देश्यों की पूर्ति करे, सफल हो, और हमें जो है ये एक जिसको हम कहेंगे विकृत इतिहास जो पढ़ाया जाता है उसके एक सफलतापूर्वक और विश्वासपूर्वक उसे चुनौती देने का अवसर मिले।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
धन्यवाद संजय जी, धन्यवाद।
जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।